हेलो फ्रेंड, मैं हूं Satish Tiwary. आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो लेटेस्ट Kali Linux है 2024.1, उसको mac os के अंदर यानी macbook के अंदर M1 हो, M2 हो, M3 हो, चाहे Mac M1, M2, M3, Air हो या प्रो हो, किसी में भी Kali Linux का लेटेस्ट वर्जन कैसे डाउनलोड करेंगे और कहाँ पे कैसे install करेंगे। ठीक है, तो पहले देखते हैं कहाँ से डाउनलोड करेंगे फाइल को। तो आपको जाना कहाँ पे है, Kali Linux के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो कि मैं आपको बता देता हूँ। ये है kali.org, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पे जाना है आपको, डाउनलोड में जाना है। यहाँ पे installer इमेजेस दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे Apple silicon ARM 64 bit दिया होगा, ठीक है, यहीं पे आपको जाना है। यहाँ पे आपको तीन फाइल दिया होगा Apple Silicon के अंदर, मैं तीनों आपको दिखा देता हूँ बारी बारी से। ये देखो, तीन फाइल दिया है, weekly installer, net installer, Apple silicon ARM 64 bit के अंदर। तो आपको बीच वाला जो three point two two G B की फाइल है, इसको डाउनलोड कर लेना है। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे UTM application के अंदर। तो आपको UTM app पता है, macbook के लिए मैं वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपको नहीं पता है तो मैं इसका लिंक आई बटन में दे दूँगा, आप वहाँ से इसको देख लेना। तो UTM app को कैसे, इसके अंदर हम कैसे Kali Linux को install करेंगे, लेटेस्ट Kali Linux को, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको प्लस पर क्लिक करना है, Virtualize पर क्लिक करना है। लिनक्स install करने वाले हैं तो लिनक्स ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से ISO image browse करेंगे जो हमने डाउनलोड कर रखा है। तो ये रहा हमारा ISO image Kali Linux 2024.1, बिल्कुल लेटेस्ट। ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर और कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे फोर जी बी दे देना है C P U code, enable hardware OpenGL acceleration, इसको टिक जरूर करना है। कंटिन्यू पे जाना है। सिक्सटी फोर जी बी की जगह पे आप थर्टी फोर जी बी दे सकते हैं। Thirty four G B more than enough है। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं और यहाँ से सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद भी यहाँ पे कुछ करना है तो चलते हैं सेटिंग में, क्या-क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। पहला जो चेंजेस करना है, डिस्प्ले में जाके रेटिना डिस्प्ले को ऑन कर देना है। दूसरा जो चेंजेस करना है वो क्या करना है, यहाँ पे न्यू पर क्लिक करके और यहाँ से सीरियल हमें लेना है, ठीक है। ये देखो, ये हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सीरियल सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सीरियल कर लेना है और यहाँ से सेव कर देना है। जैसा मैं बता रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। अब क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं इंस्टॉलेशन। इंस्टॉलेशन स्टार्ट करते ही आपको दो स्क्रीन खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं।
आप टर्मिनल वन को ले आओ, ठीक है, उसको उधर रहने दो, टर्मिनल वन को ले आओ जो बड़ा है थोड़ा सा। इसमें आप इसको मैक्सिमाइज़ करते हैं, और ये मैक्सिमाइज नहीं करो तो उसको वैसे ही रहने दे सकते हो अभी, ठीक है। फिलहाल के लिए आप इसमें ग्राफिकल install पे भी जा सकते हो, install पे भी जा सकते हो। मैं ग्राफिकल install पे सिलेक्ट करता हूँ तो आपको देखो ये ऑप्शन दिखेगा इंग्लिश, बस इंटर प्रेस करो। यूनाइटेड स्टेट्स आपको बता रहा है कि आप अपना लोकेशन सेलेक्ट करो, तो इंडिया हो तो इंडिया से कर लो, यूनाइटेड स्टेट्स से हो तो यूनाइटेड स्टेट्स कर लो। मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ इंडिया सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, और मैं इंटर मार दूँगा। यहाँ से बोलेगा कीबोर्ड आप सिलेक्ट कीजिए, तो अमेरिकन इंग्लिश ठीक है, ओके है, इंटर मार देते हैं। ये स्कैनिंग वगैरह हो रहा है, ध्यान देना है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल बारीक से चीज़ों को देखना है, ध्यान देना है जैसे मैं बता रहा हूँ, खासकर स्टार्टिंग के टाइम में। अब यहाँ पे आएगा होस्ट नेम पूछेगा, तो बाय डिफ़ॉल्ट काली लिया है, आप चाहो तो कुछ और दे दो या काली रहने दो। कंटिन्यू पे जाओ टैब की से और इंटर मार दो। यहाँ पे डोमेन नेम पूछेगा, नहीं देना है, कुछ नहीं देना है। यहाँ पे टैब की से सीधे कंटिन्यू पे जाओ और सिर्फ इंटर मार दो। यहाँ पे फुल नेम पूछेगा, आप अपना फुल नेम बता दो, यहाँ पे टाइप कर दो। मैं अपना टाइप कर देता हूँ Satish Tiwary और मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। यूज़र नेम सतीश रहेगा, कंटिन्यू करता हूँ। पासवर्ड मांग रहा है, मैं पासवर्ड देता हूँ one two three four five six. So password करता हूँ देखने के लिए, कंफर्म के लिए कंटिन्यू करते हैं। एक बार फिर से टाइप करते हैं one two three four five six, फिर से कंफर्म कर लेते हैं, कंटिन्यू करते हैं टैब से, और ये आगे जाएगा। टाइम सर्वर यानी एन टी पी सर्वर, जिसको नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल भी बोलते हैं, उससे सिंक्रोनाइज हो रहा है, सेटअप कर रहा है सिस्टम में। अब आगे बहुत कुछ होते रहेंगे, ठीक है, ऑटोमेटिक होते रहेंगे। जहाँ आपकी ज़रूरत होगी, जहाँ हमें कोई चेंज करना होगा, वहाँ मैं आपको बताऊँगा कि कहाँ क्या चेंज करना है। अब यहाँ पर आपको चेंज करना पड़ेगा। आपको पहला ऑप्शन है यूज़ इंटायर डिस्क, ये ऑप्शन सेलेक्ट करके इंटर मार देना है। यहाँ पे भी इंटर मार देना है, यहाँ पे भी इंटर मार देना है, यहाँ पे फिनिश पार्टीशन पे है, इंटर मार देना है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है, write changes to disk by default no है, आपको यस पे जाना है टैब की की मदद से, और यहाँ पे इंटर मार देना है यस पे जाकर। अगर वो यस पे नहीं जाओगे तो आपने जो भी पार्टीशन किया वो सेव नहीं होगा। उसको सेव करना था कि हमने पार्टीशन कर लिया, हाँ जी हम कंफर्म करते हैं, आप आगे बढ़िए, सेव कीजिए इसको।
अब ये आगे का इंस्टॉलेशन प्रोसेस चल रहा है, जिसमें आप देख सकते हो पैकेज वगैरह अनइंस्टॉल हो रहे हैं, कर्नल इसका इंस्टॉल हो रहा है। आगे बढ़ता रहेगा, इंस्टॉलेशन होता रहेगा, चलता रहेगा, जब तक कोई आपके काम का नहीं आएगा, जो हमें कस्टमाइज़ करना होगा, जो हमें चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी जहाँ पर, तब तक मैं आपको वो नहीं बताऊंगा कुछ भी, ठीक है। वो एज it is रहने देना, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात है। तो क्या ध्यान देने वाली बात है कि हम यहाँ पे क्या क्या हटा सकते हैं। तो ये कलेक्शन ऑफ टूल्स, इसको हटाते हैं, स्टार को स्पेस की से हटाएंगे। टॉप टेन टूल्स ये भी हटाते हैं क्योंकि एक्स्ट्रा फालतू हम नहीं करेंगे, और बाकी एज it is रहने देते हैं। टैब की से कंटिन्यू पे जाएंगे, इंटर मार देंगे। मैंने सारे टूल्स वगैरह नहीं इंस्टॉल किए, अनवांटेड सॉफ्टवेयर नहीं इंस्टॉल किए। इंस्टॉलेशन के टाइम में कम से कम जितना रिक्वायर्ड है सिर्फ उतना इंस्टॉल करना है, बाकी हम मैनुअली अंदर से इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो आप उसको भी इंस्टॉल कर सकते थे, लेकिन उसमें फिर आपका टाइम ज़्यादा लग जाएगा। जितना ज़्यादा एप्लीकेशन बाय डिफ़ॉल्ट यानी इंस्टॉलेशन के टाइम में सिलेक्ट करोगे, जितना ज़्यादा ऑप्शन, जितना ज़्यादा सॉफ्टवेयर का पैकेज सिलेक्ट करोगे, उतना ज़्यादा समय लगेगा during the installation, because installation के टाइम में ही वो वहाँ से डाउनलोड भी करेगा, ठीक है। तो कुछ पैकेज डाउनलोड होंगे, फिर वो इंस्टॉल होंगे, तो इसमें इंस्टॉलेशन का जो टाइमिंग है आपका बढ़ जाएगा। तो ये डिपेंड करता है, अब अगर आपके पास सिक्सटीन जी बी रैम वाला कोई macbook है या थर्टी टू जी बी रैम वाला, तो आप वो सारे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। अच्छी इंटरनेट है, अच्छा इंटरनेट कनेक्शन है, तो आप सारे ऑप्शन के साथ जा सकते हो, कोई इशू नहीं होगा, आपका फास्ट ही होगा। जैसा कि आप देख रहे हो ये अनपैकिंग का प्रोसेस चल रहा है। यहाँ पे सिलेक्ट एंड install सॉफ्टवेयर है, लेकिन आपको कुछ सिलेक्ट नहीं करना है। आपने जो सिलेक्ट करना था पहले ही हमने सेलेक्ट कर लिया। अब ये क्या कर रहा है, वो सिलेक्टेड पैकेज को डाउनलोड करके अनपैक करके इंस्टॉल कर रहा है हमारे मशीन के अंदर। इसके इंस्टॉलेशन में टोटल पाँच से दस मिनट का समय लग सकता है, ठीक है। तो आपको पेशेंस रखना होगा। अगर आप macbook M1 यूज़ कर रहे हो एट जी बी वाला, तो आपको दस मिनट तो टाइम लग सकता है, पाँच से दस मिनट का समय लगेगा। आप मोटा मोटी टाइम लेके चलो, यही टाइमिंग रहेगा और उसमें आपको एडजस्ट करना होगा, थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा। सेवन परसेंट हो चुका है, थोड़ा टाइम तो लगेगा इसमें। तब तक आप चाय पी लो, कॉफ़ी पी लो, जो करना है कर लो, देखते हैं।
तो installation is about to complete. Installing grub boot loader. System के अंदर ग्रब बूट लोडर install हो रहा है। एक बार ग्रब बूट लोडर install हो जाए फिर रिबूट मांगेगा, रिबूट हम कर देंगे। कर्नल लोड हो रहा है इसमें। ये देखिए, finish the installation, please choose continue to reboot. तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। रिबूट पे क्लिक करोगे तो ये फिनिश करके रिबूट करेगा। लेकिन जैसे रिबूट होगा ना, इस केस में हमें क्या करना है, यहीं पे इसको बंद कर देना है, ठीक है। इसको क्या करना है, क्लोज कर देना है, दोनों को क्लोज कर देना है, ओके। और यहाँ पर कुछ चेंजेस करने हैं। सेटिंग में जाना है। पहला तो आपको आपने जो ये लगाया था हमने सीरियल, इसको क्या कर देना है, रिमूव कर देना है, ठीक है, रिमूव कर देना सीरियल को। दूसरा क्या करना है, हमको जाना है यूएसबी ड्राइव पे और यहाँ सीडी डीवीडी आईएसओ सब जो भी दिख रहा है बस डिलीट ड्राइव कर देना है, यहाँ पे डिलीट कर देना है, ठीक है, सेव कर देना है, ताकि वो फिर से उसी आईएसओ इमेज से वापस इंस्टॉलेशन स्टार्ट ना हो जाए, बल्कि जहाँ इंस्टॉल हो चुका है Kali Linux वहाँ से चले। तो अब ये क्लिक कर देना है इस प्ले पे और अब आपका Kali Linux स्टार्ट होगा, ठीक है। आपको दिख रहा है, आप इसको फुल स्क्रीन कर सकते हो। और Kali Linux यहाँ से बूट हो रहा है। हम लॉगिन करेंगे Kali Linux में। यूज़र नेम मैंने बताया था सतीश जो क्रिएट किया था, पासवर्ड जो हमने दिया था one two three four five six, और हम लॉगिन कर जाएंगे यहाँ। बहुत ही सिंपल वे में Kali Linux को अपने macbook के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। तो मेरे macbook के अंदर Kali Linux सेटअप हो चुका है। अगर डेस्कटॉप पर कुछ सेटिंग चेंज करना चाहे तो डेस्कटॉप सेटिंग में जाकर यहाँ से थोड़ा स्क्रीन वगैरह चेंज कर सकते हो, जो भी आपको पसंद आता हो उस हिसाब से आप रख सकते हो। मैं तो यही स्क्रीन रखता हूँ, मुझे ये पसंद आता है, आपकी मर्जी, आप जो भी रखना चाहो रख सकते हो। तो इस तरह से आपने देखा कि Kali Linux कैसे से डाउनलोड करते हैं और कैसे इंस्टॉल करते हैं macbook M1 के अंदर, क्या-क्या सेटिंग चेंज करनी होती है, और उसके बाद परफेक्ट आपका चलेगा। इसके अंदर आप देखोगे टर्मिनल ओपन करोगे सुडो एपीटी अपडेट कर देना, पहले रिपोजिटरी अपडेट करना सबसे पहला काम, one two three four five six, ठीक है। पासवर्ड देकर रिपोजिटरी अपडेट कर देना। इसके बाद आईपी देखना हो तो सूडो if config से आईपी एड्रेस चेक कर लेना, आईपी एड्रेस मिला या नहीं, तो आपको आईपी एड्रेस दिख जाएगा one ninety two one sixty eight sixty five point five IP address मिल चुका है। चलिए तो यहाँ भी सही है, ओके है सब कुछ हमारा। शटडाउन करना हो राइट हैंड साइड में जाओ, ऊपर में यहाँ पे शटडाउन का बटन दिखेगा, शटडाउन पे क्लिक करो और क्लिक करते हैं ये शटडाउन हो जाएगा। आप माउस को ले जाओ यहाँ से, इस तरह से भी कर सकते हो, यहाँ से क्लोज करना है क्लोज कर दो। ये Kali Linux install हो गया। हमने Kali Linux install कर दिया किसके अंदर, macbook के अंदर। कौन सा एप्लीकेशन यूज़ किया, UTM एप्लीकेशन। कहाँ से मैंने डाउनलोड किया, मैंने आपको बता दिया Kali Linux के फाइल कहाँ से डाउनलोड की, ठीक है। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। अगर UTM एप्लीकेशन के बारे में आपको नॉलेज नहीं है तो मैं उसका लिंक आई बटन में दे दूंगा कि कैसे सेटअप करती हैं UTM ऐप अपने macbook M1 के लिए। इस तरह के वीडियो देखना हो और भी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नए हो तो। ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर कर देना। Thank you, thank you for watching.